अगर आपने PK फिल्म देखी है तो उसके क्लाइमेक्स में एक सीन है जहां पर बहुत सारे बाबा लोग न्यूस चैनल पर आते हैं और अपनी विद्या के बारे में बात करते हैं क्योंकि उनकी विद्या को टेस्च किया जारा होता है अब तक ये हमने फिल्म में देखा था, अब तक ये हमने पीके और Oh My God जैसी फिल्मों में देखा था, लेकिन अब रियालिटी में ऐसा हो रहा है देश के हर एक चैनल पर एक ही बाबा की बात हो रही है, वो है बागेश्वर धाम के धिरेंद्र शास्त्री, आखिर धिरेंद् शास्त्री हर एक चैनल पर है, क्यों सारा मीडिय धिरेंद्र शास्त्री के पंडाल पर पहुँचा हुआ है और बाबाजी से आखिर ये मीडिया क्या जानना चाता है, चले जानते हैं धिरेंद्र शास्त्री की इस लेटिस्ट कॉंट्रोवर्सी की डीटेल, ये जन्वरी से 13 जन्वरी तक उनका रामकथा का पाठ था, इसी दौरान 6 और 7 जन्वरी को उन्होंने दिव्य दर्बार लगाया, इस दिव्य दर्बार में वो लोगों की प्रॉब्लम्स सॉल्व करते हैं, धिरेंद्र शास्त्री एक बात के लिए बहुत फेमस है, कि कोई भी जब अपनी प्रॉब्लम देकर उनके पास आता है, तो बिना बोले ही उन्हें उसकी प्रॉब्लम पता चल जाती है, और वो क्या पूछने वाला है, ये बात बाबा उसके बोलने से पहले ही पेपर पर लिखकर बता देते हैं, कि तू ये पूछने आया है, और उसके बाद उसको उसका solution देते हैं यानि कि वो इंसान का मन पढ़ सकते हैं उनमें इतनी शक्तिया हैं कि वो लोगों के अंदर क्या चल रहा है और वो क्या पूछने वाले हैं ये उन्हें पहले ही पता चल जाता है वो कहते हैं कि उनके उपर भगवान बाला जी की दिव्य दृष्टी है ये सब कुछ बंद करवा चुका है और इसे महराश्ट्रों में Crime माना जाता है क्योंकि वहाँ पर एक Bill Pass किया गया है कि जादू टोना ठोटका करना ये जो बाबा दावा करते हैं कि हम आग पर चल सकते हैं हम पानी पर चल सकते हैं हम ावा में ओर सकते हैं हमारे अंदर एक धीरेंद्र बाबा को challenge किया है कि अगर आप वाकई में लोगों का मन पढ़ लेते हैं और लोगों की problem solve करते हैं तो हम एक panel बिठाएंगे जिसमें बहुत ही intellectual लोग होंगे इसमें judges हो सकते हैं इसमें बड़े-बड़े लोग हो सकते हैं जिनके सामने बैट कर आपको अपनी शक्ती दिखानी है और प्रूफ करना है कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं वो अंद विश्वास नहीं है वो सच है सच में आप भगवान बालाजी का अवतार है शाम मानव का कहना है कि अगर धिरेंद्र प्रसाद ऐसे ही लोगों की problem solve करते हैं तो फिर भगवान किसलिये है और अगर वो भगवान का message लोगों तक देते हैं तो लोग डायरेक्ट ही बगवान से message का आदान प्रदान क्यों नहीं कर सकते और सबसे बड़ी बात अगर उनमें इतनी ही power है healing की तो फिर पूरे इंडिया में जितने भी लोगे उन सभी की problem बाबा सौर क्यों नहीं करते हैं ये सारे challenges शाम मानव ने दिये जिसके बाद बाबा सुर्ख्यों में आ गए तो शाम मानव की तरफ से सबसे पहले ये बाते मीडिया में आई और उसके बाद मीडिया वाले धिरेंद्र शास हर एक चैनल पर है हर एक मीडिया से बात कर रहे हैं और वो कितने दिव्य है या नहीं इसका प्रूफ भी उन्होंने दिया है जी हां उन्होंने नागपूर में तो नहीं लेकिन राइपूर में शाम मानव का challenge accept किया है दो दिन का पंडाल लगाया गया है जिसमें मीडिया को बुलाया गया है बीस से पच्चिस कैमरा है चार लाख लोग वहाँ पर मौजूद है और कैमरा के सामने वो अपना test दे रहे हैं जी हां चैनल से आने वाले एक reporter से वो कहते हैं कि लोगों की भीड में से किसी भी एक को आप उठा कर लेकर आओ लेकिन आप जाओगे उधर उ जिसके हाथ में एक बच्चा होता है लेडी बच्चे को लाकर स्टेज पर रखती है और खुद भी बैठ जाती है और बाबा उस लेडी को जो पर्चा उन्होंने लिखा होता है वो पढ़ाते हैं और लेडी वो पढ़ती है जिसमें लिखा होता है कि बच्चा है जो चल नह भी सकता है उसकी नसे मुड़ी हुई है आर्थिक तंगी है और ये उसकी प्रॉब्लम्स है ये पढ़कर लेडी को एकदम चमतकारी महसूस होता है उसे समझ नहीं आता कि बाबा उसके आने से पहले ही उसकी प्रॉब्लम कैसे जानते थे कि वो यहीं पूछने वाली है जिसके हैं कि बागेश्वर धाम जहां पर दिरेंद्र शास्त्री का पंडाल लगता है वहां पर उनके दादा सेवक थे तो जब उनके दादा मंदिर में सेवक के तौर पर काम करते थे तो वो भी अपने दादा के साथ कई बार मंदिर आते थे और रामकथा सुनते थे मंत्रों चा परिवार इनिशिली तो ठीक टाक कर रहा था लेकिन जब दादा की मौत के बाद उनके पिता और उनके चाचा अलग हुए तो उनका परिवार आर्थिक तंगी में आ गया जिसके बाद मा ने भैस का दूद बेच कर परिवार को चलाया और जब परिवार प्रॉब्लम से करने के लिए एक टाइम पर धिरेंद्र शास्त्री ने रिक्षा भी चलाया वो रिक्षा चलाकर जो पैसे आते उससे घर का खर्चा निकालते थे लेकिन जब उन्होंने कथा पढ़ना शुरू किया तो लोगों को उनकी बातों में इंट्रेस्ट आने लगा और धीरे धीरे वो पॉपलर होने लगे दोहजार सोला में उनका नाम बहुत बढ़ने लग गया तब जब उनकी कथा वाचन जो है वो संसकार टीवी पर दिखाया जाने लगा तब उनकी बाते लोगों तक पहुँची और उनकी फैन फॉलोइंग और जादा बढ़ने लगी और इसके जिस स्थरह से पढ़ते हैं और जिस तरह की बाते करते हैं और जो उनका डिविद दर्बार है ये बात तो उनकी खास है ही इसके अलावा वह वो वन आफ यंगेस्ट बाबा कह सकते हैं हमारे देश के हैं उनकी उम्रे महस 26 साल है और 26 साल की उम्रे में यंग्स्टियर्स दिनी घ्यान बरी बातें करते हैं वो लोगों के लिए वेहद शौकिंग है इसके अरावा उनका जो स्टाइल है उनके जो लुक्स है वो भी लोगों को बहुत पसंद आते हैं कई बार वो ऐसी हरकते करते हैं जो लोगों को अट्राक्ट करती है लोगों का ध्यान उनकी तरफ खीचती है जैसे कि अचानक से बोलते बोलते वो ताली बजा कर हसने लगते हैं ऐसा हमने वॉलिवूड की फिल्मों में विलिन्स को करते देखा होगा लेकिन हाँ धिरेंदर शास्त्री की इस तरह की जो चीजें हैं ये लोगों का ध्यान खीचती है और इसी लिए भी लोगो को उनकी बाते याद रहती है बट अब तो धिरेंदर शास्त्री सभी तरफ पॉपलर हो गए हैं नाकपूर कॉंट्रोवर्सी के बाद दूद का दूद पानी का पानी हो ना हो धिरेंदर शास्त्री जो दिवे दरबार में करते हैं वो सिर्फ अंधविश्वास है या और उनका जो दिवे दरबार है उसका अब लाइव टेलिकास्ट हो रहा है